हेलो एवरीवन मैं हूँ सुनीता स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल सिंपली सुनीता में गाईज विंटर स्टार्ट हो चुके है और सर्दियों में हमें काफी सारी प्रॉब्लम्स को फीज करना होता है फीर वो प्रॉब्लम हमारे हैल से रिलेटेड हो हमारे स्कीन से रिलेटेड हो या फिर हमारे हैर से रिलेटेड हो तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेर करने वाली हूँ जिसे आप follow करोगे तो winter season में भी आपको आपका weight loss करने में health होगी तो वीडियो को end तक जरूर देखे So guys, जो हमारी number one tip है वो है पानी आप कितनी भी exercise करो या अपकी diet follow करो लेकिन जब तक आप अच्छी तरह से पानी नहीं पीते हैं आपका weight loss नहीं होगा जी हाँ, पानी जिसे की बहुत जरूरी है हमारी body के लिए लेकिन winter season में हमें प्यास बहुत कम लगती है हमारा ध्यान नहीं रेता और हम पानी पीना भूल जाते है लेकिन कोई भी season हो हमारी body की जो जरूरत है पानी की वो same रहती है तो पानी का जो हमें सेवन करना है वो हमें winter season में भी उतनाई करना है तो आप ये कर सकते हो कि winter season में आप पानी को गरम करके पीजिए आपको गरम पानी पीना है जैसे आप सुबे उठते हो आपको दो glass गरम पानी पीना है इसका फाइदा आपको ये होगा कि जो पूरी रात में हमारे body में जो toxin तयार होते है तो इसे सुबे निकालने के लिए हमें गरम पानी पीना है तो गरम पानी पीने से आपका weight loss control रहता है weight loss होता है So guys जो second tip है वो है exercise हमें morning exercise बिल्कुल भी miss नहीं करनी है जी मुझे पता है सरदियों में उठना काफी मुश्किल लगता है लेकिन अगर हम सुबे उठके exercise करते है तो वो हमें काफी फाइडा देता है जैसे कि आपको आप या walk कर लो आप या तो हलकी फील के exercise कर लो या फिर आप yoga कर लो कोई भी हो लेकिन आपको ये 30 minutes आपके daily routine में include करना है तो इससे आपका winter season में भी weight loss होगा तो हमारी जो थोर्ड टीप है वो है हमारा डाइट जी ये काफी important thing है क्योंकि सर्दियों में हमें थोड़ी थोड़ी देर में भूख लगी रह लगती रहती है और हम कुछ ना कुछ खाते रहते हैं तो ऐसे हमारी बॉड़ी में calories की जो intake है वो बढ़ जाती है तो हमें हमारे डाइट पे कुछ जाधा ध्यान देना है तो सर्दियों में आपको आपके डाइट में green vegetables और citrix fruits का जो include है वो जाधा करना है यह जो green vegetables और fruits होते हैं इनमें vitamin A की मात्रा भरपूर होती है तो यह हमें weight loss में health करते हैं तो इसके अलावा आप आपके डाइट में जो include करोगे वो है गाजर गाजर भी काफी अच्छा होता है आप चाहे तो गाजर का juice पी सकते हो या गाजर का हलवा खा सकते हो या तो गाजर को आप ऐसे भी खा सकते हो इसके अलावा आप include कर सकते हो मेथी दाना जी मेथी दाना ये काफी अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए इससे क्या होता है कि हमारा जो digestion system है वो काफी अच्छा रहता है तो अगर हमारा खाना अच्छे से digest होगा तो हमें chances कम ही हैं कि हमारा weight gain होगा इसके अलावा आपको जो protein है fiber है इसका intake आपको बढ़ाना है बात अगर weight loss की हो या हमारे skin की हो या फिर हमारे hair की हो protein must है protein हमें बहुत ही जादा important है हमारे diet में तो protein की मात्रा बढ़ा ये fiber की मात्रा बढ़ा ये carbs को कम कीजिए और जो जो मैंने आपको बताईए आपके diet में श ताइस नमबर फोथ टिप जो है वो है sleep जी हाँ सर्दियों में हमारी नीन जो है वो काफी बढ़ जाती है काफी बार हम बहुत देर तक सोते रहते हैं या में पूरे दिन में ऐसे लगता रहता है कि हमें नीन आ रही है तो हमारी जो नीन है वो हमें कंट्रोल करनी है हमें maximum 8 गंटे की नीन दी लेनी है उसे जादा निन हमें नहीं लेनी है कि जितना जादा हम सोगे उतना जादा हमारा वीट गें हो सकता है तो आपขयाल रख donnée कि आप एक अच गंटे अपके डेली रूटीन में ड्रिंक आपको शामिल करना है, जो कि आपको सारी बीमारियों से भी बचाए और आपके वेट लॉस में भी हेल्प करें, तो इसके पहले मैंने एक वेट लॉस ड्रिंक की रेसअपी आपको दिखाई थी, तो वो में डिस्क्रिप्शन लिंक में डा जैसे कि सरदीयों में आए दिन हमें काफी सारी बिमार्या होती रहती है, जैसे कि दुखाम हो गया, बुखार हो गया, खासी हो गए, तो इन सब बिमार्यों को दूर रखने के लिए हमें अपना इम्मुन सिस्टम बढ़ाना है, तो इसके लिए यह जो डिंक है वो आपको करेगी इसके लावा आपके भी ट Simple आपको करेगी तो आपको क्या करना है बस क क्या कर आफ काथ थे हैं ज्या दिन्याइज करना है और पाणी को पीना में तो ही अगर आपको अच्छी लग तो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो जल्द हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहिए, हल्दी रहिए